हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग? आज हम इस वीडियो में हमारा साइंस का चैप्टर सिक्स करने वाले हैं, जिसका नाम Substances इन डेली यूज। इसका मैं क्वेश्चन आंसर्स कराऊंगा। चैप्टर का एक्सप्लेनेशन मैंने ऑलरेडी आपको दे दिया, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। ओके, तो देखो पहला क्वेश्चन क्या है, fill in the blanks using proper words. हमें यहाँ पे क्या करना है, जो हमें अन-, अ, दिया नहीं गया है वहाँ पर हमें वर्ड्स फिल करने हैं। पहला क्या है, rubber made by vulcanization is artificial hard material. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि जो रबर बनता है वल्केनाइजेशन प्रोसेस से, वो आर्टिफिशियल होता है, मतलब कि इंसानों द्वारा बनाया जाता है और वो बहुत ज़्यादा हार्ड रहता है। ठीक है, तो आर्टिफिशियल और हार्ड ये वर्ड आपको नहीं दिया रहेगा, खुद से लिखना है। सेकंड क्या है, man made materials are made by processing natural materials. यहाँ पे क्या आपका आंसर है, प्रोसेसिंग। क्या बोल रहे हैं, जो इंसानों द्वारा बनाई जाते हैं जो चीज़ें, जो सामान, उसको हम कैसे बनाते हैं, जो प्रकृति से हमें सामान मिलता है, सब्सटेंस मिलता है, उसको प्रोसेस करके। ठीक है, हम खुद से तो कोई चीज़ ऐसे सोचते हैं, प्रकट तो नहीं हो जाती है ना। हम क्या करते हैं, अगर हम एक कुर्सी बनाते हैं तो उसमें भी हम लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं जो हमें प्रकृति से मिलती है, नेचर से। पेड़ से हम लकड़ी निकालते हैं, उसके बाद उससे हम कुर्सी बनाते हैं, बेड बनाते हैं। तो इससे मालूम पड़ता है कि इंसान जो भी चीज़ें बनाता है वो प्रकृति से पहले कोई चीज़ लेता है, उसका यूज़ करके बनाता है। तो वही यहाँ पर बोल रहे हैं। थर्ड क्या है, nylon threads was developed simultaneously in New York and London. देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि जो नायलॉन ये धागा जो है ये न्यूयॉर्क और लंदन में, अ, इन्वेंट हुआ है, वहाँ पर बना है। तो आपका आंसर क्या है, नायलॉन और साइमल्टेनियसली। ओके, अब देखो फोर्थ में आपको क्या दिया गया है, यहाँ पर फोर्थ में क्या बोल रहे हैं, rayon is also known as synthetic silk. यहाँ पे आपको क्या बोला है कि रेयन जो है, ये जो धागा है, इसको सिंथेटिक सिल्क के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, आपका आंसर है सिंथेटिक सिल्क। फिफ्थ क्या है, both kitchen utensils and electrical cables are made from aluminium. क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो किचन के जो बर्तन होते हैं हमारे और जो इलेक्ट्रिकल केबल, जो हमारे बिजली के तार होते हैं, ये दोनों एल्यूमिनियम से बने रहते हैं। आपको ये याद रखना है, एल्यूमिनियम। ओके, सिक्स क्या है, glass can be made from sand and calcium carbonate. क्या बोल रहे हैं, ग्लास को हम सैंड, रेत और कैल्शियम कार्बोनेट का यूज करके बना सकते हैं। ग्लास कैसे बनता है, सैंड और कैल्शियम कार्बोनेट को हम बहुत ज़्यादा गर्म करते हैं, उसके बाद हम ग्लास बनाते हैं उनसे। ठीक है, सेवन क्या है, due to increasing demands of man there is pressure, there is pressure on natural resources. क्या बोल रहे हैं कि इंसान की डिमांड बढ़ती जा रही है। क्यों? क्योंकि इंसान की पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, तो उसकी वजह से जो नेचुरल रिसोर्सेज है उस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है। ठीक है, वो कम होते जा रहे हैं। अब लास्ट क्या हमारा एट्थ में, the sap of rubber tree is called latex. क्या बोले, जो सैप रहता है रबर ट्री का उसको हम लेटेक्स बोलते हैं। किसकी बात हो रही है मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखो लेटेक्स ये होता है, ये देखो आप देख रहे हो, ये जो पेड़ से वाइट वाइट निकल रहा है इसको हम लेटेक्स बोलते हैं, ठीक है। ये जो रबर ट्री ये रहता है, रबर ट्री से वाइट वाइट निकलते हैं, इसको लेटेक्स बोलते हैं। इसी से हमें नेचुरल रबर मिलता है, प्रकृति से रबर, ठीक है। चलो अभी आगे चलते हैं। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। क्या है? आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। इसमें पहला क्या है? Why did the need for man made materials arise. क्या बोल रहे हैं कि इंसानों द्वारा जो मटेरियल बनाए जाते हैं उसकी नीड, उसकी ज़रूरत क्यों बढ़ते जा रही है। आपका आंसर क्या है? Man continuously strives for newer and newer things. क्या बोल रहे हैं कि जो इंसान है वो लगातार नई नई चीज़ों के लिए क्या करता है, इच्छा उसकी होती रहती है, उसको नई नई चीज़ें चाहती रह, चाहती रहती है। He always wants to make his life more comfortable. और जो इंसान है उसको अपने जीवन को और ज़्यादा आरामदायक बनाना रहता है। Therefore from the natural substances he tried to make different usable artificial substances. क्या बोल रहे हैं? इस कारण जो इंसान होते हैं वो जो भी नेचुरल सब्सटेंस उसे मिलता है, जो भी प्रकृति से चीज़ें जो मिलती है, उसकी मदद से वो यूजेबल आर्टिफिशियल सब्सटेंस बनाता है। मतलब जो उसके काम में आ पाए चीज़, जो उसको और ज़्यादा कंफर्ट दे सके, वैसे चीज़ें बनाता है। The production of low cost and plentiful materials satisfy man's need. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर? सामान को कम पैसों में बनाना और बहुत ज़्यादा मात्रा में बनाना, ये इंसान की नीड को सेटिस्फाई करता है, इंसान की ज़रूरत को पूरी करता है। अब क्वेश्चन नंबर टू क्या है आपको यहाँ पर देखो, यहाँ पर बोल रहे हैं which are the natural materials obtained from plants and animals. क्या बोल रहे हैं कि हमें कौन से नेचुरल मटेरियल मिलते हैं प्लांट मतलब पेड़ पौधे और एनिमल मतलब जानवर से। तो आप आंसर में क्या लिखोगे? Following plant origin and animal origin natural materials are obtained. क्या बोले यहाँ पर कि ये सारी चीज़ें हमें जानवरों और पेड़ पेड़ पौधों से मिलती है। पहला क्या है? प्लांट ओरिजिन मटेरियल। सबसे पहले ऐसे मटेरियल, ऐसे सामान जो हमें पेड़ पौधे से मिलते हैं, तो उसमें क्या आएगा? Cotton, jute, hemp, teak, wood, flowers, fruits. ये तो आपको पता है। कॉटन हो गया, जूट हो गया, लकड़ी हो गई, फूल हो गए, फल हो गए, कापूस, ये सब चीज़ें हमें कहाँ से मिलती है? नेचर से, प्रकृति से। अब देखो एनिमल ओरिजिन मटेरियल, ऐसे सामान जो हमें जानवरों से मिलते हैं, क्या है? लेदर, जो लेदर की जैकेट बनती है जानवरों की चमड़ी से। सिल्क, ये हमें सिल्क किससे मिलता है? सिल्क वॉर्म से मिलता है। लैक, पर्ल, वूल, जो समझ लो वूल जो जो शीप रहती है, भेड़, उसके बाल से हमें वूल मिलता है, ऊन मिल, मिलता है। और पर्ल जो रहती है, जो मोती ये सब रहती है, ये सब भी जानवर बनाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें जानवर और पेड़ पौधे से मिलती है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोल रहे हैं? What is vulcanisation. क्या बोल रहे हैं? वल्कनाइजेशन प्रोसेस क्या होता है? हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था। क्या आपका answer? Vulcanization is a chemical process. क्या बोले? वल्कनाइजेशन एक केमिकल प्रोसेस है। In this process the rubber is heated with sulphur for three to four hours. This process, this process makes rubber hard. क्या बोल रहे हैं? इस प्रोसेस में रबर को सल्फर के साथ मिलाकर तीन से चार घंटे गर्म किया जाता है, जिससे जो रबर रहता है वो हार्ड बन जाता है। अब आगे क्या है, which natural materials are use to obtain fibres. क्या बोले, कौन से नेचुरल मटेरियल का इस्तेमाल करके हमें फाइबर मिलता है। आप आंसर में क्या लिखोगे, the natural materials use to obtain fibres are cotton, jute, hemp, wool, silk etcetera. क्या लिखोगे आप कि ऐसा नेचुरल मटेरियल जिससे हमें फाइबर मिलता है वो है cotton, jute, hemp, wool, wool, silk और एक्सेट्रा। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर फाइव में चलते हैं। क्या यहाँ पर, which natural substances were used in construction work previously and which man made substances are used these days. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि कौन से नेचुरल सब्सटेंस कंस्ट्रक्शन के लिए, मतलब घर ये सब बनाने के लिए यूज होते थे पहले, प्रकृति से जो सामान हमें मिलते थे उससे जो पहले घर बनाया जाता था वो सामान कौन-कौन से थे, और आज के समय पर इंसान कौन से सामान का यूज करके घर बनाता है, वो आपको लिखना है। आप आंसर में क्या लिखोगे, previously only natural materials were used for the construction work such as bamboo, stone, soil, wood, coconut fronds, lime etcetera. क्या बोल रहे हैं कि पहले के समय में, पुराने ज़माने में जो घर थे वो सिर्फ जो प्रकृति से चीज़ें मिलती थी उससे बनाए जाते थे, जैसे कि बैम्बू हो गया और पत्थर हो गया, मिट्टी हो गई, लकड़ी हो गई, और जो कोकोनट के जो पे-, पेड़ जो रहते हैं उनकी जो बड़ी-बड़ी जो पत्तियां रहती है वो, तो ये सारी चीज़ों का इस्तेमाल करके इंसान पहले घर बनाते थे। Nowadays modern construction methods make use of man made materials such as brick, cement, concrete, galvanised sheets, clay tiles, plastics, plastic sheets and asbestos sheets etcetera. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि लेकिन आज के समय पे इंसान, अ, जिससे घर बनाता है वो इंसानों द्वारा बनाए हुए मटेरियल रहते हैं, जैसे कि ब्रिक मतलब ईंट हो गई, सीमेंट हो गई, कंक्रीट हो गई, और जो शीट्स रहते हैं पतरे ये सब वो हो गए, क्ले के जो टाइल्स रहते हैं और जो प्लास्टिक शीट्स रहते हैं, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करके आज इंसान घर बनाते हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, देखो यहाँ पर, what are we used for, ये सब पूछ रहे हैं कि हम किस चीज़ में इस्तेमाल किए जाते हैं बताओ। पहले क्या, सॉइल, मिट्टी, मिट्टी का क्या इस्तेमाल है, soil is used for making, for farming and agriculture. क्या बोल रहे हैं कि जो मिट्टी है उसका इस्तेमाल होता है खेती बाड़ी में। It's, it is also used in construction, और मिट्टी का इस्तेमाल कंस्ट्रक्शन में भी किया जाता है, मतलब घर, पुल, जो भी चीज़ है बनाने में किया जाता है कंस्ट्रक्शन की। Bricks and clay tiles are made from soil. क्या बोल रहे हैं, ईंट जो रहती है और जो टाइल्स रहती है क्ले की वो मिट्टी से बनती है। Pots, urns, clay stoves etcetera are made from soil. यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो पॉट्स होते हैं, जो मटके होते हैं और जो, अ, जो कलश होते हैं, जो, अ, क्ले के स्टोव्स होते हैं, ये सब चीज़ें भी किससे बनती है, मिट्टी से बनती है। अब देखो क्या है, सेकंड क्या, वुड मतलब लकड़ी। लकड़ी का क्या इस्तेमाल होता है? Furniture is made from wood. क्या बोले, जो हमारे घर के फर्नीचर है वो लकड़ी से बने रहते हैं। The doors and windows of houses are also made from wood. और घर के जो दरवाजे हैं, जो खिड़कियां हैं, वो भर, वो सब भी लकड़ी से बनी रहती है। Therefore in, in construction activities wood is largely used. क्या बोले, इस कारण से हम ये बोल सकते हैं कि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी में जो लकड़ी है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल की जाती है। Wood also gives fuel, many other useful articles are also made from wood. क्या बोले, वुड जो है वो फ्यूल के जैसे भी काम करता है और बहुत सारे मेडफुल जो यूजफुल जो आर्टिकल्स है, काम के जो सामान है वो वुड से बनते हैं, लकड़ी से बनते हैं। ठीक है, अब थर्ड में क्या है, नाइलॉन। नाइलॉन का क्या यूज है? Nylon threads are durable and hence used in making ropes, fishing nets and clothes. क्या बोले, जो नाइलॉन के धागे रहते हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे रहते हैं, बहुत ज़्यादा टिकाऊ रहते हैं। इसके लिए उनको रस्सी, जो मछली मारने का जो जाल रहता है वो, और कपड़े बनाने में इस्तेमाल किया जाता है नाइलॉन को। ओके, अब फोर्थ क्या है, फोर्थ में आपको दिया गया है पेपर। पेपर किस चीज़ में इस्तेमाल होता है? Paper is, paper is for writing, for making books, notebooks, register, greeting cards etcetera. क्या बोल रहे हैं, जो पेपर है उसको यूज़ किया जाता है लिखने के लिए, नोट, बुक बनाने के लिए, नोटबुक बनाने के लिए, रजिस्टर, ग्रीटिंग कार्ड जो रहते हैं ये सब बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। Tissue paper is use for wiping. Lots of paper is also used as packing materials. क्या बोल रहे हैं कि टिश्यू पेपर को यूज़ किया जाता है पोंछने के लिए, और बहुत सारे पेपर को पैकिंग के मटेरियल, सामान को पैक करने के लिए भी किया जाता है। देखो जो आपको डिलीवरी का सामान आता है अमेजोन ये सबसे, वो कैसे रहता है, कार्टून में पैक होके आता है, तो वो भी तो पेपर का ही रहता है। ओके, अब आगे क्या है देखो, फिफ्थ में आपको क्या है, रबर। रबर किस इस्तेमाल में होता है? Rubber is use to make tyres of all vehicles. क्या बोल रहे हैं, रबर का इस्तेमाल किया जाता है हर एक गाड़ी का टायर बनाने के लिए। For this hard vulcanised rubber is used. क्या बोल रहे हैं, इस काम के लिए आ, मजबूत और वेल्कनाइज्ड रबर, मतलब हार्ड किया गया हुआ रबर यूज किया जाता है। Eraser, rubber toys, balls, footwear, rubber, rubber bands are many articles made from rubber. क्या बोल रहे हैं, आपका जो इरेजर हो गया, जो रबर के खिलौने हो गए, जो आपका बॉल हो गया, जो आपका चप्पल हो गया, और जो रबर बैंड हो गया, ये सब किससे बनते हैं, रबर से बनते हैं। ठीक है, अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है, यहाँ बोल रहे हैं how is paper manufactured, write in your own words. क्या बोले, पेपर कैसे बनता है, ये आपको अपने शब्दों में लिखना है। तो आप कैसे लिखोगे, for making paper the pine like coniferous trees are felled. क्या बोल रहे हैं कि पेपर बनाने के लिए जो पेड़ है, कॉनिफरस ट्रीज जो है, इनको काट कर गिराया जाता है। Bark from the logs of these coniferous trees is removed. क्या बोल रहे हैं, जो इन पेड़ का जो टुकड़ा रहता है, जो लकड़ी काट के जो निकालते हैं इन पेड़ से, उस लकड़ी का ऊपर का जो छिलका रहता है उसे निकाल दिया जाता है। The wood is the wood is broken into small pieces, और फिर उस लकड़ी को टुकड़े में, छोटे छोटे टुकड़े में काट दिया जाता है। It is mixed with certain chemicals and soaked for long time, this forms a pulp. क्या बोल रहे हैं, इस जो लकड़ी जो छोटे छोटे पीस में कर दी जाती है, इसको एक केमिकल में डालकर बहुत लंबे समय तक रखा जाता है। इससे क्या वो बनता है, पल्प बनता है एक।
When the chemical process is complete the fibres from the wood are separated. क्या बोले, जब केमिकल ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है उसके बाद उसमें से फाइबर को अलग किया जाता है। The dyes are then mixed in the pulp and it is pass through rollers. क्या बोले, उसके बाद वो जो पल्प बनता है, जो मिक्सचर हमें मिलता है, उसमें कलर मिलाया जाता है और उसके बाद उसको रोलर से पास किया जाता है, जैसे हमने लेक्चर टू में देखा था कि किस तरीके से रोलर से पास किया जाता है। और उसके बाद it is then dried and then wound on the reels. और इसके बाद पेपर जब शीट से पास किया जाता है तो पेपर के लंबे लंबे शीट निकलते हैं, उसको सुखा कर क्या किया जाता है, एक रोलर पर ऐसे रोल करके रख दिया जाता है। ठीक है, अब आगे क्या है क्वेश्चन नंबर फाइव में, गिव साइंटिफिक रीजन। यहाँ पे हमें रीजन बताना है क्या है। We must use cotton clothes during summer. क्या बोल रहे हैं, हमें गर्मियों के समय कॉटन के कपड़े का इस्तेमाल करना चाहिए। क्यों? आंसर है during summer we sweat more due to high temperature. क्या बोल रहे हैं कि गर्मियों के मौसम में बहुत ज़्यादा तापमान होने की वजह से हम, हमें पसीना बहुत ज़्यादा आता है। कॉटन क्लोथेस एब्जॉर्ब स्वेट। क्या बोल रहे हैं, जो कॉटन के कपड़े रहते हैं वो क्या करते हैं, पसीने को सोखते हैं अपने अंदर। Synthetic clothes are water repellent. क्या बोल रहे हैं, जो सिंथेटिक के कपड़े रहते हैं वो वाटर रिपेलेंट रहते हैं, मतलब वो पानी को सोखते नहीं है। They do not absorb sweat and we feel uncomfortable. क्या बोल रहे हैं, ये कपड़े जो रहते हैं सिंथेटिक क्लोथ, ये पसीने को नहीं सोखते हैं अपने अंदर, इससे हमें अनकंफर्टेबल फील होता है। Hence we must use cotton clothes in summer. इन सभी कारणों की वजह से हमें कॉटन के कपड़े समर में पहनने चाहिए। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टू क्या है, देखो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू में आपको बोल रहे हैं we must observe economy in in the use of material. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, देखो ऐसा क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि जो इनडायरेक्टली डायरेक्टली हमारे जो नेचर को है उसको अफेक्ट करते हैं, इसके लिए ऐसा बोला गया। तो आप आंसर में क्या लिखोगे, due to excessive use of natural substances by human beings to fulfil their needs they are getting depleted at a faster rate. क्या बोल रहे हैं कि नेचुरल सब्सटेंसेस का इंसान बहुत ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए। इस कारण जो ये नेचुरल सब्सटेंस है, जो प्रकृति से हमें ये जो नेचुरल सब्सटेंस मिलते हैं, इनका जो ख़त्म होने का जो रेट है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत तेज़ी से ख़त्म होते जा रहे हैं। At the same time it takes a very long time for these substances to get naturally formed again. क्या बोल रहे हैं, इंसान क्या करता है, पेड़ काट के गिरा देता है या तो जो भी उसे यूज़ करना है यूज़ कर लेता है, लेकिन प्रकृति में इन चीज़ों को वापस आने में बहुत लंबा समय लगता है। इंसान तो एक दिन में पेड़ काट के गिरा देगा, लेकिन नया पेड़ आने में महीने, साल, डेढ़ साल लग जाते हैं। ठीक है, अब थर्ड क्या है, hence we must observe economy in the use of materials so that they are available for future generation also. क्या बोल रहे हैं, इसके लिए हमें अपना जो, आ, ये, जो नेचुरल सब्सटेंसेस है इन सब चीज़ों को कंजर्व करना चाहिए, बच-, बचाना चाहिए ताकि वो फ्यूचर के लिए भी अवेलेबल रहे। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, saving paper is the need of of the hour. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर बोल रहे हैं कि कागज़ की बचत करना ये एक मांग है समय की, मतलब ऐसा हमें बोला जा रहा है। क्या आप आंसर में लिखोगे, saving paper means saving trees as wood is used as the raw material to manufacture manufacture paper. क्या बोल रहे हैं, कि पेपर बचाना मतलब पेड़ को बचाना, क्योंकि आपको पता है जैसे कि पेपर को बनाने के लिए पेड़ का इस्तेमाल किया जाता है। Trees are natural habitat for many living things. क्या बोल रहे हैं कि जो पेड़ है बहुत सारे जानवरों का ये घर होता है, वहाँ पर वो घर बनाकर रहते हैं। Trees help in increasing rainfall and water availability. क्या बोल रहे हैं, पेड़ पौधे जो हैं वो मदद करते हैं बारिश को होने में और पानी को, पानी का और भी ज़्यादा मात्रा में हमारे पास आने में। Hence saving paper helps in saving trees which in turn maintains balance in nature. क्या बोल रहे हैं, इस कारण हम ये बोल सकते हैं कि पेपर को बचाना मतलब कि पेड़ को बचाना जो एक बैलेंस बनाए रखता है प्रकृति में, नेचर में। ठीक है, अब आगे देखो क्वेश्चन नंबर फोर में आपको क्या दिया गया है, man made materials have more demand. क्या बोले कि जो इंसानों द्वारा सामान बनाए जाते हैं उनकी ज़्यादा डिमांड रहती है। आप आंसर में क्या लिखोगे, man made substances are waterproof, light weight and easy easy for transportation. क्या बोल रहे हैं कि जो इंसानों द्वारा बनाए गए सामान रहते हैं वो तो वाटर प्रूफ रहते हैं, वेट में बहुत हल्के रहते हैं और उनको आसानी से इधर से उधर लेकर जाया जा सकता है, एक जगह से दूसरी जगह। They are easier to use and can be made available in plenty at low cost. क्या बोल रहे हैं कि और जो ये इंसान द्वारा बनाए गए सामान रहते हैं ये बहुत आसान रहते हैं इस्तेमाल करने में और ये बहुत कम दाम में बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलते हैं। Hence there is more demand for man made materials. इन कारणों की वजह से जो इंसान द्वारा बनाए गए सामान है उनकी ज़्यादा डिमांड रहती है। अब फिफ्थ क्या है, humus is a natural substance. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर आपको, ठीक है, तो यहाँ पर आपको बोल रहे हैं कि जो ह्यूमस है वो नेचुरल मटेरियल है। तो ये क्या होता है देखते हैं, हम आंसर में दिया गया है। क्या बोल रहे हैं, there are soil microbes that brings about decomposition process in the soil. क्या बोल रहे हैं कि जो हमारी जो मिट्टी रहती है उसमें कुछ माइक्रोब्स रहते हैं जो डिकम्पोजिशन प्रोसेस का काम करते हैं सॉइल में। From the dead and decaying remains of animals and plants humus is formed by them. क्या बोल रहे हैं कि जो मरे हुए इंसान, जानवर या पेड़ पौधे जो रहते हैं उन उनसे हमें ह्यूमस मिलता है। ठीक है, ह्यूमस क्या होता है, इससे मिट्टी और ज़्यादा उपजाऊ होती है। ठीक है, this is a natural process and therefore humus is called natural material. क्या बोल रहे हैं कि एक नेचुरल प्रोसेस है जिससे ह्यूमस बनता है, इसके लिए ह्यूमस को नेचुरल मटेरियल बोला जाता है। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है आपको फाइंड आउट, हमें पता लगाने बोला गया है क्या है, how is lac obtained from nature. क्या बोल रहे हैं कि लैक हमें नेचर से कैसे मिलता है। आप आंसर में क्या लिखोगे, lac is the secretory material obtained from lac insect. क्या बोल रहे हैं कि जो लैक है ये एक सिक्रेटरी मटेरियल है जो हमें लैक इंसेक्ट ये कीड़े से मिलता है। From the body of female lac insect this resinous substance is given out as secretion. क्या बोल रहे हैं, जो फीमेल इंसेक्ट रहती है लैक, जो ये फीमेल इंसेक्ट रहती है इसके बॉडी से निकलता है क्या, lac. When this substance comes out in contact with air it solidifies and forms lac. क्या बोले कि जब ये सब्सटेंस इस कीड़े के शरीर से बाहर आता है और जैसे ही हवा के कांटेक्ट में आता है ये सॉलिडिफाई हो जाता है, कड़क बन जाता है। ठीक है, और इससे हमें लैक मिलता है। ओके, चलो अभी आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में क्या है, यहाँ पर बोले हाउ आर पर्ल्स ऑब्टेन्ड, क्या बोले जो पर्ल्स होते हैं, जो मोती होती है वो हमें कैसे मिलती है। तो आप आंसर में क्या लिखोगे, Pearls are are formed inside the shells of a bivalve marine animals. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि जो मोती रहती है वो बनाई जाती है एक पानी के जानवर द्वारा जो बाइवल मतलब जो सीपी रहती है उसके अंदर रहता है। If any foreign particle enters the body of this animals, a layer of protective substance called chancre is deposited around it. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, आपको बोले हैं कि अगर बाहर का कोई भी, आ, कोई भी पार्टिकल है इसके बॉडी के अंदर एंटर करता है तो क्या होता है, एक उसकी प्रोटेक्टिव लेयर उसके अंदर बन जाती है जिसको बोलते हैं चैंकर। ठीक है, this deposition ultimately forms pearl. क्या बोल रहे हैं, ये जो लेयर बनती है, जो डिपोजिशन होता है, इसको बोलते हैं पर्ल, मोती। In the laboratories artificially a bead is inserted in the body of an animal called pearl oyster. क्या बोल रहे हैं, लेबोरेटरी में जो लैब रहती है उसमें आर्टिफिशियली एक मोती को इस एनिमल की बॉडी में डाला गया जिसे हम पर्ल ऑयस्टर बोलते हैं। Pearl oyster deposits layer of chancre around this bead. क्या बोले, जो ये पर्ल ऑयस्टर रहता है ये क्या करता है, जो मोती रहती है इसके आजू बाजू एक लेयर बना देता है। This is how cultured pearl is prepared. क्या बोल रहे हैं, इस तरीके से जो कल्चर्ड पर्ल है प्रिपेयर किया जाता है। ठीक है, उसकी आप बोल सकते हो जो इंसान जानो जो ये एनिमल है इसकी मदद से जो बनाते हैं वो लैब में ये बनाने का तरीका है। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है, लास्ट में आपको classify the following substances according to their use. क्या बोले, जो सब्सटेंस हमें दिए गए हैं इनको यूज़ के हिसाब से हमें क्लासीफाई करना है। पहला देखो सब्सटेंस आपको क्या है, सैंड है, फिर सोप है, wool, window glass, bamboo, cotton, bricks, silk, leafy vegetables, cement, fruits, water, sugar. इनको हमें अकॉर्डिंग टू यूज़ यहाँ पर लिखना है। पहले हम क्या लिखेंगे, मटेरियल फॉर कंस्ट्रक्शन, मतलब इनमें से ऐसे सामान जो कंस्ट्रक्शन के लिए मतलब पुल, घर, बिल्डिंग ये सब बनाने के लिए जो इस्तेमाल होते हैं। क्या है, सैंड, ठीक है, रेत, विंडो ग्लास जो विंडो के ग्लास होते हैं ये कंस्ट्रक्शन में यूज़ होती है, बैम्बू जो बैम्बू होता है, जो ब्रिक ईंट जो होता है, सीमेंट और वाटर, ये सारी चीज़ें किसमें होती है, कंस्ट्रक्शन के काम में। मटेरियल्स यूज एज फूड, इनमें से ऐसे सामान जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं, क्या है, लीफी वेजिटेबल्स जो हरी पत्तियों वाले जो सब्जी रहती है, जो स, जो सब्जी रहती है, फ्रूट्स जो फल रहते हैं, वाटर जो पानी रहता है, शुगर मतलब शक्कर, ये सारी चीज़ें हम किस लिए यूज़ करते हैं, खाने के लिए। फिर क्या है, Materials use for making clothes, और इनमें से ऐसे सामान जिनसे कपड़े बनते हैं, क्या है, वुल, सिल्क, कॉटन, ठीक है। उसके बाद लास्ट में हमारा है मटेरियल यूज फॉर क्लीनलीनेस। क्या बोल रहे हैं कि ऐसे मटेरियल जो हम साफ सफाई के लिए, क्लीनलीनेस के लिए यूज़ करते हैं, तो इसमें से कौन सा है, सोप मतलब साबुन, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको अच्छे से समझा होगा, आप अच्छे से पढ़ लो और लर्न कर लो ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपका ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.